जानवरों से इंसानों का प्रेम स्वाभाविक है, लेकिन इन्हें पालने के साथ साथ रख रखाव का हुनर होना भी बेहद जरूरी है। जरा सी चूक लोगों के लिए जानलेवा बन सकती है। ऐसा ही एक मामला फरीदाबाद से सामने आया है, जहां सैनिक कॉलोनी में पड़ोसी के पालतू कुत्ते से बचने के चक्कर में एक युवक की तीसरी मंजिल से गिरकर मौत हो गई। मृतक के परिजनों ने बताया कि समीर माथुर किसी काम से बाहर जा रहे थे। सीढ़ियों से नीचे उतरते हुए चौथी मंजिल पर रहने वाले पड़ोसी संजीव भदौरिया का जर्मन शेफर्ड कुत्ता समीर के पीछे पड़ गया। इस दौरान कुत्ते से बचने के चक्कर में समीर नीचे की तरफ भागा और तीसरी मंजिल से गिरकर उनकी मौत हो गई।
समीर माथुर जो फरीदाबाद की एक कॉलोनी है, अचीवर्स हाई सोसाइटी, वहाँ का हादसा है। हमारी सिस्टर और वो लोग सिक्स फ्लोर पे रहते थे सोसाइटी के, तो उनका कोई फ़ोन आया था और वो फ़ोन से बात करते हुए नीचे की तरफ उतरे हैं छठे मंजिल से। चौथे मंजिल पे जो एक किराएदार हैं जो रहते हैं, जो अभी अभी आए थे दो महीने पहले, उन्होंने अपने पास एक जर्मन शेफर्ड पाला हुआ है जो कि मतलब एक बहुत ऊंचा और हेल्दी कुत्ता होता है। एक बड़ी बिल्डिंग, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में किसी को रखना नहीं चाहिए अव्वल तो, और अगर कोई रखता है तो उसे बांध के रखना चाहिए, संभाल के। हमें कल जब शाम को हादसे के बाद कई लोग जो हमारे घर आए इसी बिल्डिंग के, उन्होंने सबने बताया कि किसी को पीछे वो भागा, किसी बच्चों के ऊपर कूदा है, इससे पहले भी हो चुका है। अनफॉर्चुनेट है कि अगर हम लोग उस समय सब लोग मिल के एक साथ इस बात का जिक्र किया होता या हमने उस समय कोई स्टेप ऐसा उठाया होता तो प्रोबेबली आज हमारे ब्रदर इन लॉ जो है बच गए होते। तो वो जब फ़ोन करके पे बात करते हुए जो है तीसरी मंजिल पे पहुँचे हैं तो वो कुत्ता उनको दौड़ाया है और ना जाने वो किस तरह से दौड़ाया है या उनके ऊपर चढ़ा है, क्योंकि जिनका कुत्ता था उन्होंने मोस्ट प्रोबेबली देखा है और वो वहाँ तीसरी मंजिल से गिर गए। गिरे तो इनके जो फादर थे वो वैसे किसी को पता नहीं चला घर में कि कोई गिरा है। फर्स्ट फ्लोर पे जो ग्राउंड फ्लोर पे लोग थे वो पानी लेके बाहर गए हैं, देखें कि कोई गिरा हुआ है। फादर इन लॉ उसी समय उनके फादर जो है समहाउ कुछ काम था, दवा लेने जानी थी, तो वो लिफ्ट लेके नीचे पहुँचे। नीचे पहुँचे तो देखे भीड़ लगी हुई है, भीड़ लगी है तो देखे कौन है, तो पता चला उनका खुद का बेटा है। तो जिनका कुत्ता था वो इतनी देर में गाड़ी लेके आए हैं और कहें कि भाई चलो बैठो बैठो बैठो, बट जब वो गाड़ी में हमने बैठाया है उनको तब तक जो है वो शायद नहीं रहे थे हमारे भी।
समीर के परिजनों की शिकायत पर फरीदाबाद पुलिस ने कुत्ते के मालिक पर लापरवाही से मौत की धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। आपको बता दें कि जर्मन शेफर्ड दुनिया के दस सबसे खतरनाक कुत्तों में से एक होता है। आमतौर पर यह लोगों पर 108 किलो के दबाव से अटैक करता है, जिसके बाद बच पाना मुश्किल होता है। इसलिए कई देशों में इसे पालने पर प्रतिबंध लगा हुआ है। इस घटना के बाद हरियाणा सरकार को भी इस पर विचार करना आवश्यक है। फरीदाबाद से मनोज सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
सत्य खबर, सत्य, सटीक, बेबाक।